तो गैस मैं हुआं के तौर आप दिख रहे हैं रिस्लिंग फैन्स नेटवर्क सुरू करते हैं अपनी बातों को सबसे पहले हम लोग डेवल डेवली और टी एने के एक पॉसिबल क्रॉस ओवर से जो की देख के अभी काफी ज्यादा लाइकली लग रहा है आखिर मैं ऐसा क्य कुछ टीज करता था कि क्या पता एक फ्यूचर हमें यह टी ने डवल्ड़ क्रॉस ओवर भी देखने को मिले क्योंकि दोनों ही रेस्लिंग कंपनीज है ने बैबी इवन एक प्रॉफ्स ओवर से पहले हमें डवल्ड़ और टी एने का क्र्रॉस ओवर देखने को मिल जाए त हुआ कहाना कि कल TNA ने एक वीडियो पैकेज पोस्ट करी अपनी वह यह ओन गोईंग जो उनके चेंजेस हैं तो वहाँ पे जना वीडियो के अंदर वह प्रीमियम लाइव इवेंट कह रहे थे लेकिन वह पेपर व्यू को प्रीमियम लाइव इवेंट कह रहे थे अब आपको मालूम होगा कि WWE इस टर्म को लेकर आई थी, WWE PPV से काफी बोर हो चुकी थे तो इन लोगों ने प्रीमियम लाइव इवेंट कर दिया प्रीमियम लाइव इवेंट करेंगे तो यह सेम चीज साथ टियने के साथ भी हो रही है तो इन लोग ने भी पे-ली चेह दिया अब अगर आपको याद हो मैंने आपको पता है कि थर्स्टे को जो कि अपने इंडिया के साफ से फ्राइडे मॉर्निंग साइद, ट्रिपल अच कुछ मेजर एनाउंस करने वाले हैं, एक तो टीवी डील, दूसरा हो सकता है कि मौस्ट प्रबैबली ट्रिपल अच किसी नए सा अभी प्रबैबली लेकर आए थी, तो क्या पता ट्रिपल अच की एनाउंस्मेंट इसी से रिलेटेड कुछ हो, में भी हो सकता, विकाज रोल रंबल आ रहा है साथ में आपने अपडेड भी सुनी सुनी सुमा में आपको बताए भी कि नयोमी पॉसिबली आ सकते हैं डबी हिंट्स वगरा मिल रहे हैं कि आप चाहते हो कि टी एने डबी डबी का क्रॉसोवर हो, कॉमेट करके बताना अभी हिंट्स आ रहे हैं, नेक्स्ट बात करते हैं अपनी अगली स्टोरी के बारे में जोगी है, रेसल मीनिया को लेकर क्या रेसल मीनिया बहुत ही जल्दी इंट तो जाती है, तो क्या रेसल मीनिया भी बाहर हो सकता है, इसको लेकर डिसकूस वगरा पहले थी, लेकिन ये कोई टॉप प्राइवटी नहीं है डबी डबी के लिए, अभी मैं आपको बता दू, कहा जा रहा है, अकॉर्दिन डू बी डबी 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 हैस अ ग्लोब प्राइब करता है लोग को, बी डबी डबी का ये कहना है कि 2024-2025 में डबी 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 और ज्यादा इंटरनेशनल एक्स्पैंड करने की सोच रही है, ग्लोबल प्लैंस इंप्लेमेंट करेंगो, वो 2024 से स्टार्ट हो गया तो, अभी के साब से डबी डबी काफी यूएस से बाहर हो कॉमेंट करके बदाना, अभी मुझे बहुत अच्छे से मालूम है कि कोई होगा जो कॉमेंट करेगा रसल मीना इंडिया नरेंदर मोदी स्टेडियम, बट ये चीज़ अभी पॉसिबल नहीं है, बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, आने वाले 10 साल, 15 सा बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, लाइब इवेंट्स हो जा रहे हैं, वो बहुत है, अगर आपको एक नॉर्मल मीडियो कर पेपर भी मिल गया ना, तो समझ लो भाई कि हमें बहुत कुछ मिल गया, वो रसल मीना इंडिया में तो कभी नहीं होने माला, लेकिन हाँ, लंड बात करते हैं, अगली स्टोरी के बारे में, जो कि है ट्राइबल चीफ, रोमन रेंज को लेके, तो आयदी रोमन रिकॉर्ड्स वगरा बनाते रहते हैं, अब यह थोरा सा पेस्ट सुलो हुआ है, लेकिन एक और मालस्टोन रोमन ने टच कर रहा है, अब यह मालस्टोन क्या हैं, 2021 में भी हो चैंपियन थे, 2022 में भी चैंपियन थे, 2023 में भी है, तो 20, 21, 22, 23, 24 है, पांच साल होते हैं, अब यह सिर्फ एक रन के अंदर है, एक रें के अंदर है, अब पहले रोमन ने स्टार्ट करा था चीजों को युनिवर्सल चैंपियन से, देन वो बने चैंपियन, यह चीज बहुत ही कम लोग कर पाते हैं, इस चीज इंपॉसिबल है, रोमन ने कैसे कर ली, वो रोमन की रें इतनी इंक्रेडिबल थी, साथ इसलिए हो गई, अभी के साबसे क्या आपको लगता है, कि रोमन को दोजार पचीज भी एंटर करना चाहिए, एस चै कर रही है, मैं आपको पहले बता दूँ कि एक्जैक्ट कोई रिपोर्ट नहीं है, यह सिफ मैं गेस कर सकता हूँ, क्योंकि कुछ लोग की होप्स हाई हो गी है, क्योंकि रोक के साथ उनको सेग्मेंट मिला है, लेकिन हाँ, इसका मतलब यह नहीं कि जिंदर महल के साथ इसलिए मिल सकता है, क्योंकि बहुत टाइम बाद वो में रॉस्टर पे प्रॉपर तरीके से प्रेजर्ट होते हुए दिखें, जिस तरीके का उनको रियाक्शन मिला था क्राउड की तरब से, तो डबी डबी हो सकता है कि एक एक एंटी यूएसे गिमेक डबी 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 तो यह यूजवली करते हैं, अगर कोई इंडियन सूपर्स्टार उनके पास होतो, अगर को ऐसा इंडियन सूपर्स्टार उनके मिल जाता है, तो उसे एंटी यूएसे बना देते हैं और उसके बाद उसे बूव अगरा करवाते हैं, तो यह डबी डबी को अरिजनल बात करते हैं गाज अपनी आखरी स्टोरी के बारे में अगर ये अपडेट अगर ये न्यूज सही हो जाती है बहुत मजा जाने वाला है रॉक के साथ तो देखो रॉमन का मैच होगा यानि कि रॉक आ चुके हैं रॉमन से कंपीट करने अल्मस्ट आल्मस्ट कहा सकता है आप लोग की बहुत ही जल्दी रॉक आपको फुल टाइमर बनते वे देखेंगे इस रॉमन रेंस वाली फ्यूड के लिए लेकिन क्या रॉक सिफ रॉमन के साथ ही डन नहीं होने वालें क्या और फ्यूड समय देखने को मिलेगी रॉक की डवी डवी के अंदर क्या मेभी हमें रॉक सी एम पंक का मैच देखने को मिल सकता है जिसकी हाइप कितनी जाद आपको मालू में क्या यह हो सकता है मैं आपको बता दू जॉन सिनाने अभी रीसेंटली ही अपना यह 2023 के end में ही almost अपना एक massive रंदिया एक long रंदिया डवी डवी के अंदर और सेम यह रॉक के साथ भी हो सकता है रॉक के लिए थोरी मुस्किले जादा है क्योंकि वो बहुत ही massive name है लेकिन यह impossible बिलकुल भी नहीं है हो सकता है कि डवी डवी रॉक को लेकर आई है क्योंकि वो एक दो feuds निपटा के जाए अब यह रॉक किये वाली जो feuds अभी currently रोमन के साथ होने वाली है वो already काफ़ incredible है काफ़ी massive है और सब को पता है कि इसमें बहुत numbers ड्रॉओंगे and CM Punk के साथ भी जब feud होगी तो भाई वो बहुत ही massive होगी and WWE I think यह ज़रूर से कराँ चाहेगी because CM Punk भी वापस आ चुके है तो क्या लगता आपको क्या ठोट से comment करके बताना मेरे ही साबसे possibilities है काफ़ी कम है लेकिन हो सकता है इस वीटे के लिए एक कुछ update से I hope सापको वीडियो से information मिली हो मिले ते वीडियो को like करें, share करें, subscribe करें चैनल को follow कर सकते हैं मुझे Instagram and Twitter पर link आपको मिल जाएके description में join कर सकते हैं WhatsApp चैनल को उसकी भी link का description में मिलते हैं अपनी next offer काफ़ interesting video में